नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपने इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि स्ट्रीट वेंडर्स कौन होते हैं। <laughs> वैसे काफ़ी सारों को पता ही होता है कि स्ट्रीट वेंडर्स का मतलब क्या होता है। जो गलियों में आपने देखा होगा, आपके घर के आगे रेहड़ी आती है, ठेले वाले आते हैं, जो वहाँ पर आकर सामान बेचते हैं, उनको स्ट्रीट वेंडर्स ही कहा जाता है। या फिर एक आपने फुटपाथ के ऊपर, सड़कों के किनारे के ऊपर आपने देखा होगा कि कटोरी, अ, टोकरी के अंदर कुछ सामान रखा हुआ होता है, या फिर आपने जो सड़क के किनारे पर पेड़ों के ऊपर कुछ, अ, कुछ गुड्डे गुड़ियाँ टंगे हुए देखे होंगे, कुछ टेडी बियर टंगे हुए देखे होंगे, तो उन सामान को बेचने वालों को ही स्ट्रीट वेंडर्स कहा जाता है। और भारत में इनकी संख्या बढ़ रही है, इसके पीछे रीज़न हम जानेंगे कि क्यों बढ़ रही है, या फिर कहीं भारत में ही क्यों, देश के, दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में, या फिर लैटिन अमेरिका हो गया, अफ्रीका हो गया, या एशियन कंट्रीज़ होगी जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है, तो वहाँ पर जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं इनकी संख्या काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है। तो इसके पीछे रीज़न क्या है और आज हम इसके बारे में चर्चा क्यों कर रहे हैं? देखिए, स्ट्रीट वेंडर्स आप देखा होगा आपने गली मोहल्ले में बहुत सारे स्ट्रीट वेंडर्स होते हैं, या फिर आपने ऐसा भी देखा होगा कि स्ट्रीट वेंडर यानी जो सड़क के किनारे खड़े होकर सामान बेच रहे होते हैं, तो एक कभी-कभी ऐसा होता है कि पुलिस आती है, या फिर कि जो आप नगर निगम में रह रहे हैं तो वहाँ पर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन आते हैं, तो वहाँ उनके सामान को तोड़ दिया जाता है। तो इससे कितना ज़्यादा इनके ऊपर असर पड़ता है। तो इनको उस असर से बचाने के लिए अभी हाल ही में जैसे मीटिंग हुई, वहाँ पर काफ़ी सारे डिसीजन लिए गए। इनके लिए वह जो स्ट्रीट वेंडर्स होते हैं इनके लिए काफ़ी सारे स्कीम निकाली गई हैं, सरकार इनकी हेल्प के लिए आगे आ रही है, रेगुलेट करने की बातें की जा रही हैं। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है रेगुलेट करना इस काम को भी, यानी स्ट्रीट वेंडर्स को भी। तो आज हम इस वीडियो में बहुत सारी जो इनके सामने जो समस्याएं आती हैं स्ट्रीट वेंडर्स के सामने, और कैसे कैसे इन समस्याओं का सामना करते हैं और स्ट्रीट वेंडर की संख्या क्यों बढ़ रही है, इन तमाम बातों को इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। पीडीएफ में आगे, अ, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी हाल ही में क्या हुआ, कोची कॉरपोरेशन ने क्या किया, एक लिस्ट निकाली। उस लिस्ट में कहा गया कि बहुत सारे जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं उनको हटाया जाएगा। जो सड़क के किनारे, देखिए आपके सामने टेडी बियर रखे होंगे, कुछ सामान रखा होगा, तो इन सामान को बेचने वाले जो ये लोग हैं इनको अब यहाँ से हटाए जाने की बात हो रही है। अब जब इनको हटाया जाएगा तो इनकी जो जीवन, अ, जीविका है इनके ऊपर कितना ज़्यादा असर पड़ेगा, ये लोग कहाँ जाएंगे। तो अभी क्या हुआ, recently minister for housing and urban affair, अभी इन्होंने क्या मिल एक मीटिंग, मीटिंग की। उस मीटिंग में इन्होंने कहा कि जो अतिक्रमणकारियों से स्वरोजगार यानी from encroachment to self employed, इस विषय के ऊपर इन्होंने एक, अ, मतलब कि मीटिंग की, जिसकी थीम यही रखी गई थी, अतिक्रमणियों से स्वरोजगार। जिन लोगों ने जमीन के ऊपर गैर कानूनी तरीके से कब्जा कर रखा है उनको हटाकर वहां पर लोगों को स्वरोजगार दिया जाएगा, ताकि वहां पर लोग जो हैं अपना रेडी ठेला लगा सकें और वहां पर अपना सामान बेच सकें। तो इस तरीके की बात की गई। अभी बात कर लेते हैं कि who do we need to know about street vendors, कि हम स्ट्रीट वेंडर्स के बारे में जानते क्या हैं। जैसे मैंने आप लोगों को बताया, स्ट्रीट वेंडर्स ऐसे व्यक्ति हैं जो सामान की बिक्री के लिए यानी सेल के लिए एक स्थायी निर्मित संरचना के बिना, उनके पास कोई भी ऐसी संरचना नहीं होती जहां वो खड़े होकर अपना सामान बेच सकें, तो बड़े पैमाने पर वस्तुओं की एक एक जगह से दूसरे जाकर पेशकश करते हैं, उसको वो बेचते हैं। स्ट्रीट वेंडर्स जो हैं सामान बेचने के लिए स्थायी रूप से फुटपाथ या अन्य सार्वजनिक या निजी स्थानों पर कब्जा भी कर लेते हैं या अस्थायी तौर पर वहाँ बैठे हुए मिलते हैं, अपने सामान को ठेले में या फिर सिर पर टोकरियों में लेकर एक स्थान से दूसरे स्थान पर हमें जाते हुए मिल जाते हैं। तो ये स्ट्रीट वेंडर्स होते हैं। अब इनकी संख्या के बारे में बात करूं, देखिए पूरी दुनिया के अंदर जो स्ट्रीट वेंडर्स की जो संख्या है वो एशिया, लैटिन अमेरिका और अफ्रीका में जो यानी कि जो डेवलपिंग कंट्रीज है इनमें काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है। अभी रीज़न भी जानेंगे कि क्या रीज़न है इनकी संख्या बढ़ने का। और भारत के अंदर हम बात करें तो लगभग लगभग पचास लाख के नज़दीक जो है वो स्ट्रीट वेंडर्स हैं। वैसे देखा जाए तो पचास लाख से पचास लाख से कुछ ज़्यादा ही है, <laughs> ये तो संख्या बहुत कम दिखाई गई है, पचास लाख से वैसे बहुत ज़्यादा है। उत्तर प्रदेश में अगर हम बात करें, इन्हीं गवर्नमेंट का आंकड़ा माने तो उत्तर प्रदेश में आठ पॉइंट चार नौ लाख यानी साढ़े आठ लाख के आसपास है। मध्य प्रदेश में लगभग सात लाख के आसपास है। दिल्ली में अगर बात करें तो केवल बहत्तर हज़ार चार सौ सत्तावन स्ट्रीट वेंडर्स हैं और इससे बहुत ज़्यादा मिल जाएंगे स्ट्रीट वेंडर्स। मैंने कहा नहीं, गवर्नमेंट के आंकड़े हैं, एक्चुअल में ये तो बहुत ज़्यादा है। ये तो एक तरीके से हम कह सकते हैं कि ऊपरी तौर पर देखा गया है, पहचान की गई बस इतनी ही। एक्चुअल की बात करें तो बहुत ज़्यादा संख्या में हमें स्ट्रीट वेंडर्स की देखने को मिलते हैं। सिक्किम में कहा गया है कि कोई भी स्ट्रीट वेंडर वहाँ पर है ही नहीं, तो इस तरीके की बातें हमारे सामने आती हैं। अब क्या स्ट्रीट वेंडर्स के लिए कोई अधिकार है हमारे, या फिर कहीं के स्ट्रीट वेंडर्स क्या क्या इनके अधिकारों की रक्षा की जा सकती है? कोई संविधान में अधिकार लिखे हुए हैं? बेशक लिखे हुए हैं। राइट टू ट्रेड हमारे संविधान के अंदर लिखा गया है, आर्टिकल 19 के क्लोज जी के अंदर, क्लोज 1 के जी के अंदर लिखा गया है, जिसमें बोला गया है कि जो भारतीय जो नागरिक हैं उनको किसी भी पेशे को अपनाने या व्यवसाय, व्यापार या वाणिज्य करने का मौलिक अधिकार मिलता है उनको। कानून के समक्ष समानता यानी इक्वलिटी बिफोर लॉ, कि अब आप इनको हटा रहे हैं तो उनके कानून उनके कानून के समक्ष समानता का क्या हुआ? तो आर्टिकल 14 जो बात करता है कि राज्य भारत के क्षेत्र में किसी भी व्यक्ति को कानून के समक्ष समानता या कानून के समान संरक्षण से उनको वंचित नहीं करेगा, या फिर उन मतलब कि उनको ऐसा नहीं है कि उनको कानून के समक्ष समानता नहीं दी जाएगी, ऐसा नहीं कर सकते। हमारे देश में जो सोशल जस्टिस है, जो हमारे देश का प्रियम्बल है कॉन्स्टिट्यूशन का, वो ये बात बोलता है कि भारत एक sovereign, socialist, secular, democratic republic देश है, जहां पर जो भारत के जो नागरिक हैं उनके जो जस्टिस कि वही उनको जस्टिस मिलना चाहिए, किसमें सोशली उनको मिलना चाहिए, उनको इकोनॉमिकली उनको जस्टिस मिलना चाहिए, उनको पॉलिटिकल जस्टिस मिलना चाहिए, उनको equality of status and opportunity का भी जस्टिस मिलना चाहिए कि वो अपनी उनको अपॉर्चुनिटी दी जा रही है ताकि वो अपने आप को आगे बढ़ा सकें। तो ये अधिकार हैं उनको। तो अब यहाँ पर संविधान में तो अधिकार मिले हुए हैं। इसके अलावा जो राज्य के नीति निदेशक तत्व हैं, बोले तो डायरेक्टिव प्रिंसिपल, क्या उसमें भी बात बोली गई है? बेशक बोली गई है। आर्टिकल 38 का क्लोज 1 बोलता है कि जो स्टेट गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट नहीं, या जो राज्य है, राज्य यहाँ पर देश की बात हो रही है, ऐसा मत समझना कि ये जो राज्य हैं वो हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश ऐसे बात कर रहे हैं, नहीं, यहाँ पर एक सेंट्रल, एक यूनियन गवर्नमेंट की बात हो रही है। ये, ये जो भारत देश की बात हो रही है, इसमें बोला गया है कि जो एक देश है उसके द्वारा अपने सामाजिक व्यवस्था सुनिश्चित कर लोगों के कल्याण को बढ़ावा देने का निर्देश देना, जिसमें राष्ट्रीय संस्थाओं में सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय सुनिश्चित किया जाएगा। आर्टिकल 32 का क्लोज 2 ही बोलते हैं कि आय की स्थिति, सुविधाओं और अवसरों में असमानताओं को कम करना होगा, कि भाई किसी को ऐसे नहीं है ज़्यादा अवसर दे दिए, किसी को कम अवसर दे दिए, नहीं, सबको बराबरी हक देने के निर्देश देता है आर्टिकल 38, ये देश को देता है। आर्टिकल 39 का क्लोज ए बोलता है राज्य को सुनिश्चित करने के लिए नीति तैयार करने का निर्देश देता है कि नागरिकों, जो पुरुष या महिलाओं को समान रूप से अपनी आजीविका को पर्याप्त साधनों तक पहुंच का अधिकार हो, कि भाई ऐसा नहीं है कि पुरुष को ज़्यादा दे रखा है, महिलाओं को कम दे रखा है, या महिलाओं को ज़्यादा दे रखा है, पुरुष को कम दे रखा है, तो दोनों को इक्वल वहां पे चलाने की बात होती है। आर्टिकल 41 की अगर हम बात करें, विशेष रूप से राज्य की आर्थिक क्षमता की समीक्षा के भीतर काम करने का अधिकार, यानी राइट टू वर्क का भी यहाँ पर हमारे सामने प्रावधान देखने को मिलता है। तो इतनी सारी चीज़ें हैं जो हमारे देश में जो भी लोग हैं जो काम कर रहे हैं उनसे रिलेटेड इतने सारे हमारे देश के अंदर आर्टिकल दिए हुए हैं संविधान के अंदर उनके हितों की रक्षा के लिए, ऑब्वियसली संविधान में लिखा गया है। अब स्ट्रीट वेंडर की संख्या बढ़ने के कारण अगर हम जानें तो पहला रीजन आता है हमारे सामने जो ग्रामीण क्षेत्र है वहाँ पे गरीबी के साथ साथ जो वहाँ पर रोजगार है उसके अंदर कोई भी ऐसा है नहीं कि लोग वहाँ पर काम करें उनको रोजगार मिले, मतलब कि ऐसा रोजगार मिले कि अपने घर खर्चा चला सकें। वहाँ एक तो रोजगार कम है और रोजगार है भी तो उसमें इतना पैसा नहीं है, तो वहाँ पर लोग क्या करते हैं, शहरों की तरफ बेहतर जीवन की तलाश में गाँवों से बाहर निकलते हैं और उनको मजबूर भी होना पड़ता है। कोई चाहता है कि मैं कम में गुजारा कर लूँ तो वो कम में ना होकर भी मजबूरी में बाहर आ जाता है अपने गाँव से। तो अब देखिए, अब जो व्यक्ति घर छोड़कर अपना गांव छोड़कर बाहर आ रहा है, तो मतलब कि शहर के अंदर आ रहा है, तो अब वहां पर जो एक संगठित क्षेत्र होता है, जो फॉर्मल सेक्टर होता है, जिसके ऊपर पूरा रेगुलेशन होता है, तो वहां पर बेहतर वेतन होता है, सुरक्षित रोजगार। तो इस सुरक्षित रोजगार और बेहतर वेतन पाने के लिए आपके अंदर स्किल्स होनी चाहिए, एजुकेशन होना चाहिए। अब जो लोग आए हैं गाँवों से निकलकर शहरों में, उनके पास इन सब चीज़ों की कमी होती है। अब इन सब चीज़ों की कमी होने के कारण वो मजबूरी में असंगठित यानी इनफॉर्मल सेक्टर के अंदर काम करना उनको मजबूरी में पड़ जाता है, उनको समझौता करना पड़ता है। तो एक तो रीज़न ये हो गया। दूसरा रीज़न ये होता है, हमारे देश में एक आबादी एक ऐसा हिस्सा है जो रोजगार हेतु जो इनफॉर्मल सेक्टर में जाने के लिए मजबूर हुआ। वे कौन है? वे थे हमारे देश के अंदर जिनकी जॉब चली गई, जो एम्प्लॉयड थे फॉर्मल सेक्टर्स के अंदर, अब उनकी जॉब चली गई। जॉब क्यों चली गई? क्योंकि उनकी कंपनी का किसी के अंदर मर्जर हो गया, उनकी कंपनी बंद हो गई, जिसके कारण उनको नौकरी खोनी पड़ी। उनके परिवार के सदस्यों को जीवन यापन के लिए असंगठित क्षेत्र में कम वेतन पर काम करने तलाश करनी पड़ी। तो इसलिए यहाँ पर दूसरा रीजन भी ये निकल के आता है जिससे स्ट्रीट वेंडर की संख्या बढ़ रही है। ऑब्वियसली हमारे देश में स्ट्रीट वेंडर्स की संख्या बढ़ रही है। हमारे देश के, जैसे मैंने कहा, बहुत सारी दुनिया के देशों के अंदर स्ट्रीट वेंडर की संख्या बढ़ रही है, एक इनफॉर्मल सेक्टर है और ये रोजगार प्रोवाइड करता है लोगों को।
अब इसके अलावा स्ट्रीट वेंडर के सामने चुनौतियां क्या आती हैं उसकी बात करते हैं। एक तो है हमारे सामने लैक ऑफ स्पेस। आपने देखा होगा सब्जी मंडी में वहाँ पर तो एक प्रॉपर जगह दी जाती है, या फिर सब्जी मंडी छोड़िए आप एक ऐसी जगह गए हैं जहाँ पर बहुत सारी रेहड़ियाँ लगी हुई हैं, उन्होंने अपना वहाँ पर ठेला लगाना स्टार्ट कर दिया, तो धीरे धीरे करके वहाँ पर बहुत सारे और ठेले लगने गए, लगने लग गए हैं, जिसके चलते क्या हो रहा है वहाँ पर स्पेस की कमी आ गई है। वैसे भारत के अंदर एक मास्टर प्लान प्रिपेयर किया गया था सिटीज़ के लिए कि भाई cities do not allocate to vendors, मतलब एक प्रिपेयर प्लान किया गया था। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, अब यहाँ पर हमारे देश में उस प्लान को फॉलो करने की बजाय हमारे देश में फॉलो करने लगे या फिर हम नकल करने लगे जो वेस्टर्न कॉन्सेप्ट है मार्केटिंग का उसका, जिससे लैक ऑफ स्पेस हमारे सामने निकल कर आता है। फिर एक आता है टैकल मल्टीपल अथॉरिटीज, मतलब कि आप देखिए जो स्ट्रीट वेंडर्स होते हैं उसको कितनी चीज़ों का सामना करना पड़ता है। एक तो म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन का, एक पुलिस का सामना करना पड़ता है, रीजनल डेवलपमेंट अथॉरिटी का, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का, लोकल पंचायत, इन सब का इनको सामना करना पड़ता है। ये सब जब सामना करते हैं इनको एक्सप्लॉयटेशन, एक्सटोर्शन, कोई इनको मतलब कितना गंदे तरीके से इनके साथ व्यवहार किया जाता है, कोई इनसे पैसे ले लेता है। In many cases the positive step taken by one authority, अब होता है कि किसी अथॉरिटी के द्वारा पॉजिटिव स्टेप उठाया गया हो कि भाई जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं इनकी भलाई के लिए कोई काम अ, करने के लिए कोई स्कीम निकाली गई हो, लेकिन किसी दूसरी अथॉरिटी ने ऐसा काम कर दिया है जिससे ये जो एक्शन है वो नलीफाइड हो गया, यानी कि व्यर्थ गया वहां पर। Instead of regulating the vendors, भाई हमारे देश के अंदर रेगुलेट करने के बजाय इन वेंडर्स को म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन उनको ऐसे ट्रीट करती है जैसे कि वो हमारे देश के अंदर बाधा है, वो एक रुकावट है। उनकी जो उनके ऐसी पॉलिसीज वो लेकर आती हैं जिससे वो स्ट्रीट वेंडर्स को रिमूव कर सके, उनको वो हैरास कर सके, उनको वो तंग कर सके, बावजूद उसके कि वो उनको रेगुलेट कर सके। रेगुलेट क्यों नहीं कर सकते भाई, रेगुलेट किया जाना चाहिए वहां पर। अब बात कर लेते हैं बार बार बेदखली। अब देखिए जैसे कोची कॉरपोरेशन ने, या फिर आप दिल्ली के अंदर रहते होंगे तो दिल्ली के अंदर आपने देखा होगा कि कैसे वहां पर स्ट्रीट वेंडर्स को भगाया जाता है, या फिर फुटपाथ पे जो अपने रेडी लगा के बैठे होते हैं कैसे उनको भगा दिया जाता है। तो वहां पर बेदखली होती, बे, बेदखली की जाती है, यानी जिला या नागरिक नगर पालिका प्रशासन द्वारा नियमित, यानी एक टाइम के बाद निष्कासन कर दिया जाता है, उनको अपनी जगह छोड़कर कहीं और जाना पड़ता है। तो इस निष्कासन से, इस निष्कासन की कार्रवाई से ये डरते हैं, जिससे इनको बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है इनकी कमाई के ऊपर। फिर हमारे सामने आता है एक्सटोर्शन रैकेट, रंगदारी रैकेट जिसको बोला जाता है। एक्सटोर्शन यानी बोले हफ्ता वसूली। अभी हमारे देश के अंदर डेफिनेटली ये सब चीज़ें चलती हैं कि कई जो दुकानदार है, इवन दुकानदार हैं या फिर जो इनफॉर्मल सेक्टर है, जो स्ट्रीट वेंडर्स हो गए, जो रेडी हो गए, जो ठेला हो गए, इनको वहाँ पे ठेला लगाने के लिए जो नगर पालिका है या पुलिस है उनको वहाँ पर हफ्ता वसूली देनी होती है, या फिर कोई और भी हफ्ता वसूली कर रहा होता है। इन सब चीज़ों को देखते हुए इनके सामने बहुत सारी प्रॉब्लम आती ही आती हैं।
अब इसके अलावा सरकार आ, सरकार जो है वो स्ट्रीट वेंडर्स के लिए क्या कर रही है? डेफिनेटली भारत सरकार ने स्ट्रीट वेंडर्स के लिए बहुत सारी योजनाएं निकाली हैं, जैसे स्वनिधि योजना निकाली है। 50 लाख से जो अधिक स्ट्रीट वेंडर्स को जिससे इससे फ़ायदा होगा इस स्वनिधि योजना से, जिससे सरकार जो है वो इनको लोन प्रोवाइड करवाएगी। और ऐसा लोन होता है कि ये सरकार भूल जाती है कि भाई इनको वापस वो पैसा मिलेगा कि नहीं मिलेगा। डेफिनेटली ये हेल्प करने के लिए किया जाता है सरकार के द्वारा। इसके अलावा इसका दूसरा उद्देश्य है कि बारह सौ रुपये प्रति वर्ष जो है वो एक राशि के तौर पर कैशबैक के प्रोत्साहन के रूप में दिया जाएगा अगर डिजिटल लेन देन को बढ़ावा देने के लिए। तो यहाँ पर सरकार के द्वारा डिजिटल लेन देन को बढ़ावा देने के लिए स्ट्रीट वेंडर्स को बारह सौ रुपये हर साल एक तरीके से इंसेंटिव दिया जाएगा। National association of street vendor of India, एक NASVI इसकी शॉर्ट फॉर्म, एक ऐसा संगठन है जो देश भर में हजारों स्ट्रीट वेंडर्स उनकी आजीविका अधिकारों की सुरक्षा के लिए काम कर रहे हैं। NASVI जो है उसकी स्थापना मुख्य उद्देश्य से भारत में जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं उन संगठनों के एक साथ लाना था, ताकि बहुत बड़े तरह बहुत बड़े व्यापक तौर पर बदलावों के लिए सामूहिक रूप से प्रयास किया जा सके, या फिर मैक्रो लेवल पर, मतलब कि एक बात करें, इनको अगर कुछ चीज़ों की ज़रूरत है तो वहाँ पर उन चीज़ों को प्रोवाइड भी करवाया जा सके। तो ऐसी एसोसिएशन है। इसके अलावा हमारे देश के अंदर एक the street vendor protection of livelihood and regulation of street vendor act 2004 भी है हमारे पास। इसमें क्या होता है, इस अधिनियम के, इस एक्ट के द्वारा सार्वजनिक क्षेत्र में स्ट्रीट वेंडर को रेगुलेट करने और उनके अधिकारों की सुरक्षा हेतु इसको लागू किया गया था। इस एक्ट में स्ट्रीट वेंडर को ऐसे व्यक्ति के रूप में परिभाषित किया गया जो किसी भी सार्वजनिक स्थान पर या निजी क्षेत्र पर या किसी अस्थायी जगह पर बने ढांचे से या जगह जगह घूम आम जनता के लिए रोजमर्रा के जो उपयोग में आने वाली वस्तुओं सेवाओं की पेशकश करता है। इस तरीके की डेफिनेशन इस एक्ट के अंदर दी गई थी और इनके अधिकारों की सुरक्षा की बात इस एक्ट में की गई है। अब आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए, हमारे देश में डेफिनेटली गवर्नमेंट के द्वारा स्कीम्स तो चलाई जाती हैं, लेकिन इस स्कीम का फायदा स्ट्रीट वेंडर्स को हो नहीं रहा। क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि इनके जो इम्प्लीमेंटेशन है, इनकी आइडेंटिफिकेशन है, इनकी अवेयरनेस है, इनकी एक्सेसिबिलिटी है, जो वेरियस स्कीम है, इनकी पहुंच नहीं है, सही ढंग से पहुंच नहीं हो पा रही है स्ट्रीट वेंडर्स तक। अब जो बेनिफिट है, इसके अलावा और क्या किया जाए भाई, इनको अवेयर किया जाए इन सब चीज़ों के बारे में, तो यहाँ पर अवेयरनेस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इसके अलावा जो महिला स्ट्रीट वेंडर्स हैं उनको मातृत्व भत्ता, दुर्घटना राहत, उच्च शिक्षा हेतु वेंडर्स के बच्चों को सहायता और किसी भी संकट के दौरान पेंशन जैसे लाभ प्रदान किए जाने चाहिए, जो काफ़ी पॉजिटिव स्टेप हैं स्ट्रीट वेंडर्स के लिए। और राज्यों को ये सुनिश्चित करने के लिए कहा जाना चाहिए कि जो अधिकारियों द्वारा जो रेहड़ी पटरी वालों को परेशान नहीं किया जाए, क्योंकि वे केवल आजीविका का अधिकार की मांग कर रहे हैं, वो और कुछ नहीं मांग रहे। वो ये कह रहे हैं कि हम कुछ रुपया कमा लेंगे, अपना घर खर्चा चला रहेंगे, उससे ज़्यादा और कुछ वो नहीं मांगते हैं, वो कोई गैर कानूनी धंधा वहाँ नहीं कर रहे हैं। आप देख रहे हैं तो सब्जी तो बेच रहे हैं, या फिर कोई टेडी बियर कोई खिलौना ही तो बेच रहे हैं, या फिर कोई फास्ट फूड हो गया, इन सब चीज़ों को ही वो कर रहा है, कोई और चीज़ तो वहाँ नहीं हो रही है ना। तो वो केवल आजीविका का अधिकार मांगते हैं, राइट टू लिवलीहुड का अधिकार मांगते हैं। तो वो कह रहे हैं कि हमें परेशान ना किया जाए, या फिर कहें कि इनको परेशान ना किया जाए, ऐसे सरकारों को सुनिश्चित किया जाना चाहिए, जो अधिकारी हैं वहाँ पर उनको रेगुलेट किया जाए। इन सब चीज़ों को रेगुलेट करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो उम्मीद करता हूँ कि आज का जो वीडियो है जो स्ट्रीट वेंडर से रिलेटेड है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आई है तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो चैनल को और वीडियो को दोनों को शेयर भी कर सकते हैं अपने दोस्तों, अपने मित्रों, या फिर हम बात करें आपके परिजनों के साथ भी। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.